सभी बच्चों को मेरा मश्कार आज एंसी आरटी क्लास 12th क्लास मैस्मेटिकल इंडक्शन नहीं 11th क्लास सॉरी खलत बोल गए 11th क्लास मैस्मेटिकल इंडक्शन 4 चेप्टर एक साइस 4.1 हम डिसक्स करने जा रहे हैं चुकि उसमें बहुत सारे क्वेटिकल इंडक्शन हमने बताया था कि मैथमेटिकल इंडक्शन का मतलब क्या होता है इसके पहले वीडियो में बताया था इसका लिंक हम दे देंगे डिस्क्रिप्शन में देख लिजेगा हमने बताया था कि देखिए किसी भी मैथमेटिकल फार्मुले को या किसी भी मैथमेटिकल स्टेट्मेंट को दो तरीके से हम चेक कर सकते हैं एक तो प्रूफ करके तो प्रूफ करने को हमने कहा था डिडक्शन कहते हैं अगर हम प्रूफ करने जा रहे हैं तो इसको डिडेक्शन कहते हैं अगर हम उस फार्मले को चेक कर ले मालिया कोई फार्मला दिया हुआ है कि 1 प्लस 2 प्लस 3 अप्टो N इसकी वैलू होती है NN प्लस 1 बाई 2 तो हमने का था भाई या तो यह अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है 17 तो 17 स्रेणी के N प्रदों का योगफर लगाते हैं और प्रूफ करते हैं अपने आप आ जाएगा या हम इसको चेक कर लें N की अलग-अलग वैलू के लिए यह सही है कि नहीं है तो हमने का था माले आप वन पे चेक करें टू पे चेक करें थ्री पे चेक करें फाइब पे च चेक कर लिया है और ये N की हर वैलू के लिए सही है तो हम कहेंगे नहीं वह सिक्स्टी पे गलत है तो उसके लिए आप क्या करते थे किसको आप वेरिफाई करते थे तीन स्टेज पे तो पहले तो N is equal to 1 पे आप इसको चेक करेंगे यह सही है गलत है फिर रास्ते में एक नं ब्रावर के प्लस 1 पे चेक करेंगे और अगर तीनो वैलू पे सही माना है माना नहीं जाता सवरी तो आप इसको कहेंगे यह सही है तो यह मैथमेटिकल इंडक्शन है मतलब यू आप सपोस्ट तू प्रूफ दिस स्टेटमेंट यू अर गोईंग तो चेक दिस स्टेटमें इधर इटिस करेक्ट और नथ ठीक है तो हम इसकी कोशन डिसक्स करने जा रहे है जड़ा साउधान तफ नहीं है थोड़ा सा टेक्निकल है और स्टेप बाई स्टेप अगर समद लोगे तो शायद यह इजी पड़ेगा 4.1 का पहला कोशन हम लेकी चल रहे है पहला कोशन दे ठीक है तो यह कह रहा है कि यह दिया है 1 प्लस 3 प्लस 3 स्क्वार प्लस सो आन देखे इसमें एंथ टर्म लिखना जरूरी है इंफिनिटी के लिए चक नहीं हुपाएगा ठीक है और एंथ टर्म यहां लिखा हुआ है 3 to power n minus 1 कभी कभी यह क्या करते हैं एंथ टर्म नहीं लि लिख रहा हूं by 2 यह question number 1 है इसी को proof करना है कि यह एंड की हर value के लिए सही है अच्छा यह rd शर्मा का third question भी है यह question rd शर्मा का third question भी है ठीक है rd शर्मा में जो एक्साइट इसस की जाएगी पहर एक ही exercise उसमें में उसका third question है ठीक है इसलिए ध्यान रखेगा कि चूंकि r एडिशन में वीडियो बनाया जाएगा ठीक है ठीक है ठीक है क्या तरीका होता है step 1 यह एक्स्प्रेशन को चेक करो सही है गलत है तो n is equal to 1 पे जो left hand side होगा उसमें क्या करेंगे 1 बोले तो एक step यह step तो LHS की value क्या है 1 और RHS की value क्या है यह तो LHS हो गया RHS में n को 1 रख दो तो RHS में n को 1 रखोगे तो यहाँ जाए n की value 1 रख के देखो क्या हैगा 3 to power 1 minus 1 by 2 तो 2 by 2 value क्या आगई 1 तो आपने क्या देखा कि LHS और RHS is equal to LHS is equal to RHS है तो देखें जो statement हमें एक question में लिख रहे हैं तो same statement will be in all the questions so in all the questions I will not write the statement तो इसको statement कहते है statement is true for n is equal to 1 तो हमें मान नहीं लेते हैं प्रूफ किया है कि 1 is equal to 1 के लिए यह सही है ठीक है पहला हो गया आप क्या करेंगे दूसरे step में इसको n is equal to k कोई general value हमने ले लिया और उसके लिए हमने का सही है मतब प्रूफ नहीं करेंगे वो हम पहले से सही मान लेंगे कि यह गलत नहीं है सही लिखा हुआ है step 2 पे क्या करना है step 2 हमने मान लिया let for n is equal to k statement 1 statement 1 is true हमने कहा कि n is equal to k के लिए सही है प्रूफ नहीं कर रहे है तो n को k रखो क्या आएगा यह यह हो जाएगा अपका 1 1 plus 3 plus 3 square up to so on 3 to power n को k रखें k minus 1 is equal to 3 to power k minus 1 by 2 इसको आप सही मान रहे हैं and you are not supposed to prove this statement you are assuming that it is true for n is equal to k इसके बाद अगले step में क्या करेंगे अगले step में हम n is equal to k के just बात जो number आएगा नच्छर नमबर में just बात number कैसे निकालते हैं 1 plus कर दो अब हम क्या करेंगे for n is equal to k plus 1 हम n को k plus 1 लेंगे ठीक है जो statement 1 है उसमें n की जगे k plus 1 रखेंगे और इस expression का इस्तेमाल करेंगे और ये statement में n की जगे k plus 1 अपने आप आना जाहिए तो क्या करेंगे taking lhs taking left hand side of statement 1 statement 1 का हमने left hand side लिया for n is equal to k plus 1 किसके लिए लिया हमने n is equal to k plus 1 के लिया यहाँ पर n है वहाँ k plus 1 कर दो पूरे step लिखे k plus 1 टर्म लिखी तो यहाँ क्या आपको मिलेगा 1 plus 3 plus 3 square plus 3 cube last step क्या आएगा देखो n को जब k plus 1 लिखोगे तो यह हो जाएगा k plus 1 minus 1 क्यानि 3 to power k आएगा असा इसके पहले क्योंकि k plus 1 के पहले कौन आ रहा है k तो इसके पहले का step भी लिखना पड़ेगा तो आप क्या देख रहे है कि इधर जाने पर जो power बढ़ रही है उधर आने पर power minus होगी तो इसके पहले टर्म क्या आएगा 3 to power k minus 1 आप जड़ा यहाँ से लेकर के यहाँ तक यहाँ से लेकर के यहाँ तक देखो जड़ा यह चीज से मारे नहीं आ रही है तो इसकी जगह आप क्या दे सकते हो 3 to power k minus 1 by 2 तो using equation 2 using equation 2 2 का इसमें इस्तेमाल हम कर देते हैं ठीक है चलिए करिए 2 का इस्तेमाल इतना note करिए पहले फिर आगे 2 तो using equation 2 2 का इस्तेमाल हम करते हैं तो यह क्या हो जाएगा इसकी जगह क्या लिखेंगे इसकी जगह लिखेंगे 3 to power k minus 1 by 2 और इसके बाद क्या लिखा हुआ है 3 to power k लिखा हुआ है अब देखो इसको solve करके क्या आना चाहिए इसको solve करके यहाँ n की जगह k plus 1 अपने आप आना चाहिए solve करिए जरा देखे यहाँ पर equal to करिए यहाँ 2 ले लिजे LCM ले लिया तो यहाँ क्या आएगा 3 to power k minus 1 plus 2 into 3 to power k अब देखे 2 into 3 to power k plus 3 to power k add हो जाएगा तो यह हो जाएगा 3 to power 3 into 3 to power k minus 1 by 2 अच्छा यहाँ पर 3 to power कितनी है 1 और यह दोनों multiply होने पर power का क्या होता है power add हो जाते है तो यह क्या बन जाएगा 3 to power k plus 1 minus 1 by 2 अगर मैं n को k plus 1 इसके right hand side में रख देता तो value क्या थी same thing will come n is equal to rhs इसका मतलब क्या हुआ तो आप कहेंगे is true for n is equal to k plus 1 also this shows that this shows that this statement is this statement is true for n is equal to k plus 1 also इसका मतलब 1 के लिए सही है चेक कर लिया 1 k के लिए सही है मान लिया k plus 1 के लिए सही है चेक कर लिया so it is true for all the values of n so it is true for all the values of n all the values of n समझ में आगई बात तो देखे जो हम यह mathematical statement लिख रहे हैं यह क्यों कि लिए सम्में सम्में रहनी है तो हम अब लिखेंगे नहीं 1 के लिए चेक करेंगे k के लिए अपने आप सही मान लेंगे और k plus 1 के लिए चेक करेंगे ठीक है तो this is question number 1 of ncrt question number 3 of rd छर्मा देखें second question क्या कह रहा है कि 1 cube plus 2 cube plus 3 cube up to n cube is equal to nn plus 1 by 2 whole square यह सही है वैसे एक series है अब हम कहें इसको proof करो तो proof करना थोड़ा सा टेड़ी खीर है इसलिए सीधी खीर मनाते है mathematical induction से क्या करेंगे step 1 अब हम आपको तरीका बता चुके है क्या तरीका है for n is equal to 1 1 के लिए हम पहले इसको proof करके दिखाते है सही है कि नहीं है जब n जो लिए 1 लिखेंगे तो LHS क्या आएगा LHS में n को 1 रखोगे तो 1 cube आएगा 1 cube बोले तो 1 कुछ teachers यहाँ पर n को 1 रखते हैं यहाँ पर n को 1 नहीं रखा जाता है वो एक अलगी बात same step आता है 1 का मतलब 1 step 2 का मतलब 2 step 3 मतलब 3 step K मतलब K step पूरे terms लिखे जाते हैं नहीं LHS की value 1 आ गई अच्छा अब RHS की value निकालते हैं RHS में n को 1 रखो तो क्या आएगा 1 into 1 plus 1 by 2 का whole square ध्यान से देखे 1 plus 1 2 हो जाएगा 2 से 2 cancel हो जाएगा 1 का square क्या होगा 1 तो आप क्या लिखेंगे LHS is equal to RHS So given expression is true for n is equal to 1 ये नहीं लिखना है statement लेकिन आपको लिखना है sum में ठीक है sum में लिखना है step 2 के लिए हम क्या करते हैं हम ये कहते हैं कि for n is equal to k माल लेते हैं कि suppose this statement is true for n is equal to k language इसके पहले question लिखी ही है कि let this statement is true for n is equal to k तो हैनि कि n को k मालेंगे तो LHS और RHS सेम होगा उसको proof नहीं करना है तो इसका मतब क्या होता ये आएगा 1 cube plus 2 cube plus 3 cube up to कहां तक पहुँचेंगे k cube तक पहुँचेंगे तो यहां क्या आएगा k into k plus 1 by 2 का whole square equation number 2 क्योंकि अगले step के लिए इसका हम इस्तेमाल करेंगे ठीक है ये हमने मान लिया सही है इसको हम proof नहीं करने जा रहे हैं इसको assume कर लेते हैं सही है फिर step 3 में क्या करते हैं step 3 में करते हैं for n is equal to तो हम इसके left hand side में n की जगे k plus 1 करेंगे और right hand side में अपने आप या जाना चाहिए पर राइट hand side दिमाग लगा ले कि क्या आना चाहिए देखो अगर right hand side में n की जगे आप k plus 1 लिखोगे तो यहां तो आजागे k plus 1 यहां पर क्या आजाएगा k plus 1 आजाएगा और यहां पर क्या आजाएगा k plus 2 आजाएगा k plus 2 आजाएगा और by 2 का whole square यह आना चाहिए ठीक है अपने आप आना चाहिए तो हम क्या करेंगे taking LHS taking LHS of equation 1 for n is equal to k plus 1 k plus 1 के लिए value हम लेके चलते है तो यह क्या आएगा यह आएगा आपका 1 square plus 2 square plus 3 square plus last में क्या आएगा k plus 1 का whole square sorry cube चलना है यह क्या लिख रहा हूँ मैं चाहिए cube है 1 cube plus 2 cube plus 3 cube up to k plus 1 का whole cube इदर देखे एक-एक बढ़ रहा है 1 से एक बढ़ा 2 2 का cube 2 से एक बढ़ा 3 3 का cube ऐसे बढ़ जाए तो इसके पहले का जब step लिखोगे तो क्या आएगा q cube आएगा 99.9 है 100% यह यही आता है यह वाला step ठीक है अब आपको equation 2 2 का इस्तेमाल करें यहाँ पर ठीक है इसको साफ कर दे तो जब 2 क्या लिखेंगे इसमें लिखेंगे k k plus 1 तो इसके क्या आएगा equation 2 का इस्तेमाल करेंगे तो हमको क्या मिलेगा we get यह आएगा k into k plus 1 by 2 का whole square plus k plus 1 का whole cube अब थोड़ा दिमाग लगाएगा क्योंकि आपको ultimately यह वाला result लेके आना है ठीक है देखें यहाँ पर जब उसको खोलेंगे तो क्या आएगा k square आएगा into k plus 1 का whole square आएगा upon का 4 आएगा और plus k plus 1 का whole cube आएगा थोड़ा दिमाग लगाएगा अब 4 ले लो calcium जब 4 calcium ले लेंगे पूरा तो इसके पास तो 4 है है तो यह क्या बचेगा k square into k plus 1 का whole square और 4 क्या हो जाएगा 4 इसमे multiply में आजाएगा तो आएगा 4 into k plus 1 का whole cube अब जब देख सकते हैं यहाँ से common क्या दिख रहा है यहाँ से common दिख रहा है k plus 1 का whole square यहाँ क्या बचेगा यहाँ बचेगा k square plus अच्छा यहाँ k plus 1 बचेगा तो इस 4 को अंदर ले जाओ इसक्या बन जाएगा 4 k plus 4 whole upon 4 हमको अपना right hand side भी देखे रहे ना कि result हमको लाना क्या है k plus 1 का square आ चुका है यह ध्यान से देखो किस चीज़ का square लिखा है यह k plus 2 का square लिखा हुआ है तो अगर हम इसको यहाँ से रप कर दें writing थोला गरवर है इसलिए जगे ज़्यादा लेके हम लिखते है इसलिए ज़्यादा दिक्कत होती है तो यह आपका हो जाएगा k plus 1 का square into k plus 2 का square upon 4 और अगर हम इसको whole square में लिखेंगे तो आएगा k plus 1 in one bracket k plus 2 in one bracket upon 2 का whole square और अगर ध्यान से देखे the same result you get in the right hand side if you put n is equal to k plus 1 इसका मतलब the statement is true for n is equal to k plus 1 also so it is true for all the values of n वो statement अपने आप लिखेंगे ठीक है तो this is question number 2 ठीक है देखें यह third question का गराया तो 1 plus 1 upon 1 plus 2 plus 1 upon 1 plus 2 plus 3 plus 1 upon 1 plus 2 plus 3 up to n बराबर 2 n upon n plus 1 मतब पहले के denominator में 1 है दूसरे में 1 plus 2 हो गया है तीसरे में 1 plus 2 plus 3 हो गया है और nth में 1 plus 2 up to n हो गया है ना तो तरीका वही है step 1 बत्ते step by step करते जाओ पॉड़ी पॉड़ी चरता जा जहे माता दी कहता है दा बस answer अपने आप आजाएंगे for n is equal to 1 n is equal to 1 में left hand side क्या आएगा 1 का मतलब ने बताया था कि ये पहला step ठीक है तो क्या आएगा ये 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 आएगा 1 और right hand side क्या आएगा यहाँ n को 1 रख दो तो क्या आजाएगा 2 into 1 upon 1 plus 1 यानकि 2 upon 2 is equal to 1 तो आपने क्या देखा LHS is equal to RHS so given expression is true for n is equal to 1 ठीक है लिख लेंगे आप step 2 में आप क्या करेंगे step 2 में आप क्या करेंगे माल लेंगे कि k के लिए सही है let for n is equal to k this statement is true this statement is true इसके लिए सही है तो न को हम k के लिए लिख रहे है और left hand side और right hand side दोनों same हम ले रहे है तो writing गंदी है इसको manage कर लिजिएगा देखे तो ये क्या आएगा ये 1 आएगा plus 1 upon 1 plus 2 आएगा plus 1 upon 1 plus 2 plus 3 आएगा plus so on plus 1 upon 1 plus 2 plus 3 up to k आएगा और यहां क्या आएगा 2 k upon k plus 1 ये question number 2 आगया वही तरीका सम्मे है बिल्कुल एक जैसे गाने नहीं होते हैं एक राय मिलाते जब अब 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 बंता चला जाएगा वही यहां पर भी है अच्छा अब k plus 1 के लिए क्या करेंगे आप इसका left hand side लेंगे n की value k plus 1 के लिए देखे क्या आता है step number 3 तो यह 2 तक क्या 2 याद रखेगा इसका हम इस्तेमाल करेंगे ठीक है यह step 3 में हम k plus 1 के लिए बात करेंगे step 3 क्या करेंगे for n is equal to k plus 1 तो we take the left hand side of this expression this statement for n is equal to k plus 1 इसका left hand side लेते है तो क्या आएगा या आएगा 1 plus 1 upon 1 plus 2 plus 1 upon 1 plus 2 plus 3 plus तो last में क्या आएगा last में आएगा 1 upon 1 plus 2 plus 3 up to so on कहा तक जाएगे हम हम जाएगे k plus 1 तक यह k plus 1 तक आएगा इसके पहले क्या आएगा k आएगा पूरे टर्म रहेंगे k plus 1 जोगे k आएगा इसके पहले का टर्म क्या होगा 1 plus 2 plus k अच्छा यहां से लेकर के यहां तक आप देखे जो second equation है using equation 2 using equation 2 2 का इस्तेमाल करो इसको क्या लिखेंगे यह जाएगा 2k upon k plus 1 plus और यह पूरा step लिखा हुआ है 1 upon 1 plus 2 plus 3 up to k plus 1 अब यहां पर गाड़ी लटक गई यहां पर गाड़ी लटक गई अभी party शुरू ही है ज़ा इसको देखो ध्यान से यह proof आप पहले से कर चुके हैं अगर 1 plus 2 plus 3 up to n तक plus करते हैं इसका result आता है n n plus 1 by 2 अभी इसके just हमने starting क्या था यही वाला example लिखा था यह एक फार्मूला भी है यह right up यूज कर सकते हैं तो n के जगे यहां पर क्या है k plus 1 तो जब यहां पर n को रखोंगे k plus 1 तो यह आएगा k plus 1 इससे एक ज़्यादा k plus 2 और by 2 कहा जाएगा by 2 उपर चला जाएगा यह समझ में आ गया होगा I have used this result अब यहां पर थोड़ा solve कर लिया जाए LCM क्या दिखरा है आपको LCM दिखरा है आपको k plus 1 into k plus 2 तो यहां k plus 1 है multiply किसे हो जाएगा k plus 2 से तो 2 k multiply किसे हो गया k plus 2 से और यहां k k plus 2 already k plus 1 k plus 2 है तो k बल 2 बचेगा कुछ कामन दिखरा है आपको यहां से इसको थोड़ा रप कर लेते हैं जगे थोड़ी कम है लंबे लंबे statement दिखे हुए यहां से उपर से हम 2 कमन ले लेते हैं ठीक है और इस bracket को खोल देते हैं तो bracket क्या हो जाएगा k square plus 2 k plus 1 upon नीचे क्या है k plus 1 into k plus 2 is equal to ज़रा ध्यान से देखे इसका numerator क्या लिखा हुआ है k square plus 2 k plus 1 को क्या लिखा जा सकता है इसको लिख सकते है k plus 1 का whole square और नीचे क्या लिखा है k plus 1 into k plus 2 k plus 1 से एक पावर कट जाएगी तो आएगा 2 k plus 1 upon k plus 2 ज़रा राइट हैंड साइड को देखे अगर मैं यहाँ पर n को k plus 1 लिखता ते रिजल्ट क्या आता 2 in bracket k plus 1 upon k plus 1 plus 1 याने k plus 2 यह तो आता तो this is equal to right hand side तो आप लिखेंगे this expression is true या this statement is true for n is equal to k plus 1 also so it is true for all the values of n समझ में यह बात वो statement आप सब में लिखेंगे हम एक में लिखर के फुरसत पालिए ठीक है देखें क्वेश्चन फोर्थ क्या कह रहा है फ़रा लंबा RHS बहो लंबा है मेरी भी हाइट से ज्यादा है 1 into 2 into 3 यह 1.2.3 नहीं है 3 decimal नहीं कहीं लगते mathematics पी मालूम है यह into लिखा है 1 into 2 into 3 plus 2 into 3 into 4 up to n into n plus 1 into n plus 2 is equal to n n plus 1 n plus 2 n plus 3 by 4 अगर मैं कहूँँ आप proof करिये इसको proof deduction जिसको मैं नहीं करता है था तो proof करना तो थोड़ा सा अब यह नहीं कहने पॉस्बिल नहीं है पॉस्बिल तो वह सब कुछ है लेकिन बहुत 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 लंदी हो जाएगा हमने कहाँ इसको verify करिए तो verify करना ही induction होता है वही चीज इस step 1 से start करते है ठीक है देखिए step 1 मैं यहाँ से लिख रहा हूँ एक मिनट जड़ा यह pen में इंक ज्यादा हो गई लगता यह ज्यादा इंक निकाल रहा है step 1 step 1 क्या करते हम for n is equal to 1 तो n is equal to 1 के लिए हम देखेंगे left hand side की value क्या आती है ठीक है तो देखो LHS क्या आ रहा है LHS तो हमने 1 क्या बताया था कि एक step लिखिए LHS आएगा 1 into 2 into 3 3 to 6 यह नि 6 आ गया Arches लेते हैं Arches में n को 1 रखिए यहां n को 1 रखिए तो आएगा 1 into 1 plus 1 into 1 plus 2 into 1 plus 3 upon 4 खुलिए इसको यह आएगा 2 into 3 into 4 upon 4 4 for cancel out value क्या गई 6 आपने क्या देखा कि left hand side is equal to LHS is equal to RHS तो वही वाला घिसाफ़ा statement so this statement is true for n is equal to 1 यही वन के लिए यह सही है ठीक है अब क्या करते हैं step 2 लेते हैं step 2 पे हमने क्या बताया था support it is true for n is equal to k for n is equal to k अब यह आप लिख लिएगा कि हम k के लिए क्या मान रहें आप कहेंगे हम मान रहें कि यह k के लिए सही है तो n को k रखो तो क्या आएगा 1 into 2 into 3 plus 2 into 3 into 4 up to so on plus k into k plus 1 into k plus 2 is equal to क्या आएगा is equal to आएगा k into k plus 1 into k plus 2 into k plus 3 whole upon 4 आएगा this is equation number 2 ठीक है अब हमको क्या करना है अब इसको k plus 1 के लिए सही करना है अब जड़ा देखिए इसकी लंबाई ठीक ठाक है इसलिए ध्यान से लिखिएगा for n is equal to k plus 1 taking lhs of equation 1 taking lhs लिखिए lhs में लिखिए और n की जगे k plus 1 लिखिए तो यहाँ पर क्या आएगा यहाँ पर आएगा 1 into 2 into 3 plus 2 into 3 into 4 plus देखो k plus 1 लिखा है न हमने तो यहाँ आएगा k plus 1 वहाँ उससे एक ज़्यादा k plus 2 उससे एक ज़्यादा k plus 3 तो यहां क्या आएगा, यहां आगा है k plus 1 आएगा, k plus 2 आएगा, और k plus 3 आएगा, यही तक तक आएगा, और इसके पहले क्या आएगा, एक एक कम हो जाएगा, तो k plus 1 से एक कम k, उससे एक कम k plus 1, उससे एक कम k plus 2, जगह थोड़ी कम है, plus, और यहां से लेकर के यहां तक क्या दिख रहा है आपको, दिख रहा होगा example, that equation number two, using equation two, using equation two, आप दिखो using करने के साथ साथ आपको अपनी right hand side पर दिमाग लाना पड़ेगा, कि हमको RSS में लाना क्या है, फिलाल equation two का इस्तेमाल हम करते हैं, देखो द्यान से, क्या इस्तेमाल किया जाएगा equation two, यहां से लेकर के यहां तक क्या लिखेंगे, यह बड़ी सी value, मतलब यहां क्या लिखा जाएगा, यहां लिखा जाएगा, के, के, into, के, plus one, into, के, plus two, into, के, plus three, by, four, यह लिख दिया, और यह जो लिखा है तो लिखा ही रहेगा, तो जगय तो है नहीं, तो अगला हम statement पे हम, बुल्डोजर च k plus 1 into k plus 2 into k plus 3 अब इसको आपको solve करना है और right hand side वहां का देखना है कि अगर मैं n को k plus 1 लिखता हूँ तो आखिर उसके RHS में आएगा क्या ठीक है? देखते हैं अगले step को फ़र direct हम कर रहे हैं ये note कर लिया ये note करेंगे और ये पूरे में से 4 L से हम ले लेंगे हम अगले step में कर लेंगे और जब 4 लेंगे तो यहां 4 आ जाएगा समझाए ये बात? अब उपर से common क्या दिख रहा है? k plus 1 common है, k plus 2 common है, k plus 3 common है तो k plus 1 common है k plus 2 common है k plus 3 common है यहां बचेगा क्या? यहां बचेगा क्या? क्या मतलब k, sorry k और यहां बचेगा 4 तो आएगा k plus 4 और अपान क्या आएगा? 4 अगर n को k plus 1 हम right hand side में रख देते तो value क्या थी? k plus 1 एक ज़्यादा, k plus 2 एक ज़्यादा k plus 3 एक ज़्यादा, k plus 4 यही आता न तो आप कहेंगे it is equal to right hand side so given expression is true for n is equal to k plus 1 also so it is true for all the values of n तीक है? this is the question number 4 ओकी? देखिए, fifth question है 1 into 3, 2 into 3 square 3 into 3 cube, up to n into n cube is equal to this relation you have to prove अगर मैं को इसको proof करके दिखाओ तो actually मैं यह sequence and series के help से हो भी सकता है लेकिन फिलाल हमने कह रखा है कि mathematical induction से दिखाईए तो वही घिसा पिटा रूल step 1 step देखे, केवल आपको तो तीसरा step होता है वो थोड़ा सा दिमाग लगाने वाला है थोड़ा सा दिमाग लगेगा step 1 में क्या लखेंगे? for n is equal to 1 तो n is equal to 1 में left hand side के आएगा? n को यहाँ है पहला step देखो तो आएगा 1 into 3 यानिके LHS क्या आएगा? 3 arches क्या आएगा? arches में n को 1 रखो यहाँ पर n को 1 रखेंगे देखो क्या आएगा? तो आएगा 2 into 1 minus 1 into 3 की power 1 plus 1 plus 3 whole upon 4 तो 2 वन जाट 2 2 minus 1 1 1 ही रहेगा और 3 square हो जाएगा 9 तो आएगा 9 plus 3 upon 4 is equal to 12 पर चार चारती है बारा आपने क्या देखा? LHS is equal to RHS so given expression is true given statement is true for n is equal to 1 ठीक है? अच्छा दूसरे step में क्या करते हैं? दूसरे step में हमने का है कि you have to assume that it is true for n is equal to k k के लिए सही है प्रूप नहीं करना है सही है तो आप यहाँ पर n को k के लिए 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 दीज़ेगा क्या आएगा? 1 into 3 plus 2 into 3 square last में क्या आएगा? k into 3 to power k is equal to यहाँ आएगा 2 k minus 1 into 3 to power k plus 1 plus 3 upon 4 यह equation number 2 आगया इसका इस्तेमाल k plus 1 के लिए करना है ध्यान रखिएगा step 3 क्या करेंगे? for n is equal to k plus 1 तो इसके right hand side sorry क्या बोला हूँ? left hand side में n को k plus 1 लिए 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 तो यहाएगा 1 into 3 plus 2 into 3 square plus last में क्या आएगा? last में आएगा k plus 1 into 3 to power k plus 1 और इसके पहले क्या आएगा? k into 3 to power k यह last में ही तो आएगा k plus 1 यह तो आएगा अब इसमें क्या करेंगे? using equation 2 2 में कैसे इस्तेमाल करेंगे? यहाँ से लेकर के यहाँ तक की value से में है अब इसके पहले का step लिखने का तरीका क्या होता है? देखो यहाँ से देखो 1 से 2 कैसे आया? एक बढ़ा तो k plus 1 के पहले जब आओगे तो एक घड़ जाएगा तो k plus 1 से एक कम क्या होगा? ठीक है? 3 की पावर 1 3 की पावर 2 इधर पावर एक एक बढ़ रही है तो पीछे एक एक पावर घड़ जाएगी तो k plus 1 का एक कम करोगे 3 पावर k आएगा यह जाने का तरीका है यह पहचाने का तरीका है अच्छा 2 का इस्तेमाल करो जड़ा तो क्या जाएगा? तो यहां से लेकर के यहां तक पूरा यह पूरा स्टेप हो जाएगा लिखे जड़ा थोड़ा कल्कुलेशन गड़ बढ़ है ध्यान रखिएगा तो जब यहां लिखें क्या आएगा? यहां आएगा 2 क माइनस 1 इंटू 3 तू पावर क प्लस 1 प्लस 3 अपान 4 प्लस के प्लस 1 इंटू 3 तू पावर के प्लस 1 दरा ध्यान से समझेगा हमने इसको लिख लिया फिला इसको रब कर रहे है और थोड़ा हम राइट हैंड साइट पे दिमाग लगाएंगे पहले जड़ा राइट हैंड साइट को देख लिजिए क्योंकर राइट हैंड साइट से ही हमको आइडिया लगेगी कि हमारा स्टेट्मेंट प्रूफ 4 अग नहीं हो रहा देखें अगर मैं यहां पर एन को के प्लस 1 लिखता तो यह क्या आजाता 2 k प्लस 1 माइनस 1 3 to power यह हो जाता k प्लस 2 प्लस 3 अपान 4 इसको solve करेंगे तो क्या आएगा 2 k प्लस 2 माइनस 1 तो आएगा 2 k प्लस 1 यहां यहां क्या आजाना चाहिए यहां आना चाहिए 2 k प्लस 1 यानि अगर इसको हम solve करें और this result will come तो इसका मतलब यह k प्लस 1 के लिए सही है चलिए यहां 4 lsm ले लो पहले तो क्या आएगा 2 k माइनस 1 इन्टू 3 to power k प्लस 1 प्लस 3 प्लस 4 इन्टू k प्लस 1 इन्टू 3 to power k प्लस 1 whole upon 4 आप कहेंगे वाह whole upon 4 तो आगया रे वो तो आई जाएगा आगे की बात देखिएगा थोड़ा सा देखो थोड़ा दिमाग लगाते हैं इस वाले step में और इस वाले तो ही टर्म तो है यह पुरा bracket में लिखा रहेगा तो एक ही टर्म तो माना जाएगा ना यह वाले टर्म में और यह वाले टर्म में क्या कामन दिख रहा है 3 to power k plus 1 कामन दिख रहा है तो मैं इससे क्या करता हूँ इसमें 3 to power k plus 1 कामन ले लेता हूँ चलेगा? Yes, चलेगा क्या बचेगा? यहाँ से बचेगा 2 k minus 1 और यहाँ से बचेगा 4 into k plus 1 अब देखो ध्यान से, अब इस bracket को हम खोलते हैं, bracket को open करना पड़ेगा, तो ये क्या आएगा, 3 to power k plus 1 bracket में क्या आएगा, तब खोलो गुद क्या आएगा, 2 k minus 1 plus 4 k plus 4, और plus 3 बहार लिखाई हुआ है, whole upon 4 यहां तक पहुँच गए, ठीक है, आगे देखो जड़ा ध्यान से, ये 3 to power k plus 1 है, अंदर क्या पचेगा, 2 k plus 4 k, 6 k हो जाएगा, 6 k आगया, 6 k आगया, और plus का 4, minus का 1, plus का 3 आगया, plus का 3 आगया, और plus का whole, बहार 3 लिखा हुआ है, upon 4, यहां तक पहुँच गए, इस bracket से आपको common क्या दिख रहा है, 3 common दिख रहा है, बहार निकालो, तो आएगा, 3 to power k plus 1 into 3, bracket में क्या आएगा, 2 k plus 1, plus 3, whole upon 4, जड़ा ध्यान से देखो, ये दोनों multiply में लिखे हुए है, है ना, इसकी power k plus 1 है, इसकी power 1 है, और जब base equal होता है, तो multiply में power add हो जाती है, तो इसको पहले लिख दो, यानि 2 k plus 1, और 3 to power k plus 2 हो जाएगा, और plus 3 upon 4, अब देखो, यही right hand side है, आरचे से ही है ना, तो आप लिखेंगे, this statement is true for n is equal to k plus 1, तो रैटिंग गंदी है, इसले हम चिला चिला की बोल ही रहें, किसे कोई confusion नहों, तो मेरे ही साफ से समझ में आ गया होगा, तो this is question number 5, question 6, जो कि NCRT का question है, और यह RD सर्मा का 14th question है, RD का 14th question है, क्योंकि RD में जब आएगा, फिर यही question आएगा, तो वहां भी कहा जाएगा, NCRT का 6 है, और RD का 14 है, ठीक है, देखिए, अब मैं समझ नहीं रहाँ, step 1, क्या करते हैं, N is equal to 1 लेते हैं, यहीं कि एक step, पहला step, तो LHS की value क्या जाएगी, 1 into 2 बोले तो 2, फिर क्या करेंगे, आरचस लेंगे, और N को 1 रखेंगे, तो आएगा 1, 1 plus 1, 1 plus 2, अपान 3, तो 1 into 1 plus 2, 3, 1 plus 1, 2, 1 plus 2, 3, अपान 3, is equal to 3, कड़ गया, 2 आगय तो आपने क्या लिखा, LHS is equal to RHS, so given statement is true for N is equal to 1, यह mathematical statement होता है, step 2 में हम क्या करते हैं, step 2 में हमने कहा, कि we assume that, for N is equal to K, this statement is true, यह लिखेंगे आप, हम लिख नहीं रहें, N को K रखो, यहनी N को K मतलब यहां मतलब K रख दीजेगा, पूरे term लिखेंगा, K तक ले जाएगे, तो आएगा, 1 into 2, plus 2 into 3, plus 1, plus K into, K plus 1, is equal to, यहां क्या आएगा, यहां लिखेंगे देना नीचे, K, K plus 1, K plus 2, upon 3, यह second equation हो गया, third step जो कि यही दिक्कत create करता है, for N is equal to, step 3, for N is equal to, K plus 1, LHS में N को K plus 1 रख दीजेगा, तरीका हमने क्या बताया था, देखो ध्यान से, N को K plus 1 लिखेंगे, तो यहां आएगा, 1 into 2, plus 2 into 3, देखो, and so on, यहां last में आपने N को K plus 1 लिखा, अब यह step फिर समझने की कोशिश करिएगा, N को K plus 1 लिखेंगे, यहां क्या आएगा, यहां आएगा K plus 1, और यह इससे एक ज्यादा है, तो यह K plus 2 हो जाएगा, अब इसके पहले का step पहँचानिए, देखें, 1, यह पहला step 1, यह पहला step 2, इसके बाद पहला step 3, यह पहला step K plus 1, तो इसके पहले आएगे तो एक कम हो जाएगा, तो K plus 1 जब पहले आएगा, तो K हो जाएगा एक कम, और फिर इसका एक कम कर दोगी, K plus 1 हो जाएगा, तो को 90%, क्या 100% आना तो यही है आपका, इसके पहले क आपको जानकरी होने चाहिए using equation 2 using equation 2 यह forcing नहीं है कि यह आप यह 4 लिखा और सिंग का है लिखा मैं using भी रहा हूं इसलिए तो 1 से लेकर के पहले step से लेकर के यहां तक क्या लिखेंगे यहां तक यह चोटी सी value लिखेंगे क्या है यह के के plus 1 के plus 2 अपान 3 प्लस यहां क्या हैगा के plus 1 into के plus 2 अब देखो ध्यान से अगर मैं right hand side में चुकिया RSS लेकर आना है ना अगर right hand side में मैं n को के plus 1 लिखता तो यह के plus 1 हो जाता यह उससे एक ज्यादा है के plus 2 हो जाता यही आना चाहिए अब देखो अगले step में हम क्या करेंगे यह से आपने लिख लिख लिया अब हम यहां 3 LCM लेंगे और यह हट जाएगा यह पूरे में 3 LCM हो जाएगा और यह 3 multiply माल जाएगा यह ने करना कहां से आया यह आप जानते है ठीक है तो जो RD सर्मा डिसस की जाएगी तो फिर वहां बताया जाएगा ध्यान रखिएगा देखिए उपर देखिए k plus 1 k plus 2 कामन है तो हमने k plus 1 कामन ले लिया और k plus 2 कामन ले लिया यहां क्या बचेगा यहां से k बचेगा यहां से 3 बचेगा k plus 3 बचा अपान 3 बचा अगर मैं n को k plus 1 लिखता तो यही तो statement आता is equal to right hand side वही घिजा पता statement so this statement is true for n is equal to k plus 1 also so it is true for all the values of n this is 6 question देखिए question 7th क्या करा है 1 into 3 into 3 into 5 plus 5 into 7 up to this is equal to this you have to prove यह RD Sarma का 13th question है ठीक है आप देखिए step 1 और step 2 बहुत आसान है आप सब को मालू है n is equal to 1 के लिए क्या करेंगे LHS की जब value लिखेंगे तो 1 into 3 बोले तो 3 आएगा और जब RHS की value लिखेंगे n को 1 लिखो यहां 1 बहर हो जाएगा अंदर 4 plus 6 minus 1 upon 3 तो 6 4 10 10 minus 9 9 बटे 3 यानि कि 3 आएगा तो LHS is equal to क्या हो गया RHS यहां आपने कहा कि n is equal to 1 के लिए यह सही है ठीक है बड़ा कोशन है इसलिए रब करके दुवारा लिखना पड़ेगा step 2 देखिए यह RD सर्मा का 13th कोशन है step 2 पे हमने क्या कहा for n is equal to k हमने का this statement is true यह सही है k के लिए तो क्या आगया 1 into 3 plus 3 into 5 plus यहां क्या आएगा 2k 2k minus 1 into 2k plus 1 is equal to k यह आएगा आपका 4k square plus 6k minus 1 upon 3 अब जो देखिए ध्यान से जब हम right hand side में n को k plus 1 लिखेंगे न तो चुकि यह बड़ी value आएगी तो इसलिए हम पहले इसको solve कर लेंगे और हम इसको देख करके हिसाब से adjust करके लिखेंगे ठीक है अब जरा step 3 देखिए step 3 में क्या करेंगे हम n is equal to k plus 1 लिखेंगे कहां पर इसके right hand left hand side में तो यह value क्या जाएगी 1 into 3 plus 3 into 5 plus so on जब n को k plus 1 लिखोगे तो यह बन जाएगा 2 k plus 1 और यह बन जाएगा 2 k plus 3 ठीक है बाई देखो देखो क्या इनको k plus 1 रखो न हम क्यों देखें इसके पहले क्या आएगा इससे 2 कम करोगे यह और नंबर है once में 2 बढ़ाया 3 आया तो 3 में 2 minus करोगे बनाएगा न तो इसमें 2 minus करोगे तो आएगा 2 k minus 1 और इसमें 2 minus करोगे तो आएगा 2 k plus 1 ध्यान रखेगा ऐसा नहीं कि हर जगे आपने एक ही minus कर दिया है देखना पड़ेगा क्या minus क्या आजा रहा है अब equation 2 का इस्तिमाल कर दो using equation 2 तो यहां से लेकर के यहां तक की value क्या आजाएगी यह आजाएगी तो यह आजाएगा k into 4 k square plus 6 k minus 1 upon 3 plus 2 k plus 1 into 2 k plus 3 अब problem यह है अगर मैं n को k plus 1 यहां लिखता हूँ ठीक है तो यहां k plus 1 बाहरा जाएगा यहां एगा 4 k plus 1 का holy square 6 bracket में k plus 1 तो बड़ा technical factor हो जाएगा ना अब technical factor यहां करना संबो नहीं है तो हम क्या करेंगे पहले इसको solve कर लेते हैं ठीक है अब solve करने का एक हम omit कर रहे हैं हम 3 LCM लेंगे यह 3 यहां आ जाएगा ठीक है और यह line पूरी खिंच जाएगी यह आपको diet करना पड़ेगा ठीक है अब आप क्या करो हमारे पास ना तो कुछ factor common दिख रहा है ना इसके factor हो सकते हैं फिलहाल ठीक है तो हम क्या करेंगे फिलहाल पूरा bracket खोल देते हैं ठीक है देखो क्या आता है हम पूरा bracket खोल के इसको लिख रहे हैं क्या आएगा calculation देख लिएगा calculation गड़ बढ़ना आने पाए है ना थोड़ा लेंदी है बस और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है देखिए फिलहाल यह bracket खोलो तो आएगा 4k cube plus 6k square minus का k plus का 3 यह पहले खोलते हैं 2k को अंदर ले जाएंगे तो 2k का 2k सुमिटे करो गया आएगा 4k square plus 6k plus 2k plus 3 होल अपान 3 फैक्टर करना थोड़ा यहां पर possibility कम लग रही है इसलिए हम पूरा इसको solve करके रखते हैं देखो क्या result आता है 4k cube plus 6k square minus k plus 3 3 को अंदर ले जाओं तो 3 चोग 12 12k square देखो 6 2 8 है 824 plus का 24k plus का 3 अपान 3 is equal to देखो 4k cube 6k square 12k square 18k square plus 18k square minus का k और प्लस का 24k तो प्लस का 23k प्लस का 3 अपान 3 तो यह लेफ्ट हैंड साइड की value हम solve करके लाए ठीक है अब राइट हैंड साइड में हम मान के चलेंगे की n को k plus 1 लिखेंगे और यह result आना चाहिए ठीक है तो taking arches हम करते है taking arches for n is equal to k plus 1 अब हम इसको factorize करके यह लाना सम्भव थोड़ा है सम्भव तो है देखेंगे आप इवदारों सम्भव नहीं है सम्भव है लेकिन हम नहीं करेंगे taking arches taking arches for n is equal to k plus 1 arches में n को रखो k plus 1 तो क्या आएगा यह आएगा k plus 1 in bracket 4 k plus 1 का whole square plus 6 k plus 1 minus 1 whole upon 3 अगर यह calculation भगवान की दया से सही है तो यह result नहीं आएगा अब एक हम छोड़ दें कहीं इस तो solve करेंगे ना वा जाएगा आप कहीं अच्छा बेटा आप कहीं गलत हुआ तो comment में हमारी हलत खराब कर दोगे तो यह आएगा k plus 1 देखो अब आएगा 4 इसका होरिसर खोलते हैं तो आएगा k square plus 2 k plus 1 plus 6 k plus 6 minus 1 है whole upon 3 जगए थोड़ा कम है जगए कम नहीं है rating अंदी है तो k plus 1 bracket क्या आपचेगा देखो यह 4 k square आएगा थोड़ डायट करेंगे यह 4 k square आएगा अब देखे प्लस का 4 दूनी 8 plus का 8 की होगा और प्लस का 6 की होगा तो 8 से 14 की तो प्लस का 14 की हो जाएगा calculation देखे रहीएगा ठीक है plus का 4 आएगा प्लस का 4 आएगा और 6 4 10 आएगा और 10 minus 1 9 आएगा तो प्लस का 9 आएगा अब के को अंदर ले जा रहे है कि अंदर जाए क्या बन जाएगा यह आएगा फोर के क्यू प्लस 14 की स्क्वाइर प्लस 9 के प्लस 4 के स्क्वाइर प्लस 14 के प्लस 9 आएगा प्लस 14 के प्लस 9 आएगा भाई तीन तरक नौ का बात है भाई देखनी रहे हो यह भी तो 9 आएगा वही मैं कहूं गरबड हो रहा है ऊहल अपान 3 देयों फोर के क्यूब आरे वाह मिल गया 14 के स्क्वाइर 14 40 018 के स्क्वाइर रह वाह बेटा हम भी राजा बेटा होगे प्लस 18 के स्क्वाइर हो गई राजा बेटा और क्या अवचा 14 और 9, 9, 4, 3 के, अरे वाह, यह राजा बेटा हो गए, और प्लस 9, होल अपान 3, यही तो RHS है, is equal to, right hand side, यह दिख रहा है, पूरा, दिख रहा है, is equal to, इसमें लिख देंगे यहां पर, is equal to RHS, so given expression is true for, N is equal to K plus 1, it means it is true for all the values of N, ठीक है, हम बोलते भी जा रहा है, इसले इस rating का effect आपके उपर, नहीं पढ़ना चाहिए, तो this is the 7th question, ठीक है, देके 8th question क्या कह रहा है, कह रहा है, 1 into 2, 2 into 2 square, 3 into 2 cube, NCRD मुरत लिखा, 2 square लिखा हुआ है, N into 2, पौर N, यह प्रूफ करना है, और यह RD सर्मा का 10th question भी है, RD का यह 10th question भी है, तो वही बात, step 1, heading डालो चाहने डालो, डाल देते हैं विसले कि अलग-अलग 3 step में clear हो जाता है, for N is equal to 1, LHS की value क्या आएगी, 2 आएगी, और RHS की value क्या आएगी, देखो, N को 1 रखोगे, तो 1 minus 1 0 हो जाएगा, है न, यह पूरा step 0 हो गया, तो 2 बचेगा, is equal to 2, तो आपने क्या देखा, LHS is equal to RHS, so given expression is true, for N is equal to 1, step 2 में क्या करेंगे, for N is equal to K, हमने मालिया के के लिए सही है, तो क्या बनेगा यह, 1 into 2 plus 2 into 2 square, अब 2, k into 2 to power k is equal to k minus 1 in bracket, 2 to power k plus 1 plus 2, एक 2 आगया, step 3 देखे, step 3, for N is equal to, अब हमको लगता है, step पकड़ में आ गए होंगे, k plus 1, अब इसके left hand side में इनको k plus 1 लिखेंगे, LHS में, लिखेंगे, taking LHS of equation 1, तो 1 into 2 plus 2 into 2 square, अब 2, यहाँ पर आएगा, k plus 1 into 2 की power, k plus 1, इसके पहले आएगा, k into 2 to power k, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक क्या करेंगे, using equation number 2, तो देखो, यहाँ से यहाँ से यहाँ तक क्या सेम चीज है, यहाँ क्या लिख देंगे आप, यहाँ लिख देंगे, k minus 1 into 2 की power, k plus 1 plus 2, किसकी जिगह लिखा हमने, इसकी जिगह, और plus k plus 1 into 2 to power k plus 1, अब देखो, अगर हम right hand side में, N को k plus 1 लिखेंगे, तो आता क्या, द k plus 2 आता, यहाँ से बचेगा, k minus 1 plus, यहाँ क्या बचेगा, यहाँ से बचेगा, k minus 1 plus, यहाँ क्या बचेगा, k plus 1, और यह वाला 2 लिख दो, है न, अब देखो, हम रास्ता क्लियर कर लेते हैं, यह 2 और 2 कड़ गया, तो आ गया 2 to power k plus 1 into 2 k plus 2, देखो, 2 की पावर k plus 1 into 2 की पावर 1, यह k पहले कर दो, तो k into 2 की पावर k plus 2 plus 2, अगर मैं n को k plus 1 रखता हूं, तो right hand side में यही आता है, is equal to rhs, so given expression is true for n is equal to k plus 1, it means it is true for all the values of n, this much questions are sufficient for this video, otherwise ज्यादा हो जाएगा, राइटिंग थोला गंदी है, बार बार हम कहते हैं, लेकिन content ठीक है, मैंने संदाने की पूरी कोशिस की है, अगर आपको लगे की ठीक है, तो चैनल को subscribe कर लिजेगा, नमस्कार, good night.